तो hey guys welcome back in new video. तो गाइस इस वीडियो में आज हम बात करेंगे OnePlus के नोट के बारे में। तो गाइस जब से ये स्मार्टफोन के लीक्स आने स्टार्ट हुए हैं तब से काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर्स ने इसकी वीडियो बनाई है। इनफैक्ट मैंने भी बनाई थी जिसमें मैंने आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बताई थी। बट अब मैं आपको बता दूं कि जो OnePlus का अपकमिंग स्मार्टफोन होगा वो आपको OnePlus के नोट के नाम के साथ देखने के लिए मिलेगा, जो ईशान अग्रवाल ने कंफर्म किया था। उसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि इस स्मार्टफोन में आपको जो स्पेसिफिकेशन है वो थोड़ी डिफरेंट देखने के लिए मिल सकती है। जैसी स्पेसिफिकेशन के लीक्स आने स्टार्ट हुए थे वो स्पेसिफिकेशन आपको नहीं मिलेगी, तो आपको थोड़ी डिफरेंट स्पेसिफिकेशन मिलेगी। तो गाइस पूरी की पूरी स्पेसिफिकेशन आपको चेंज होकर देखने के लिए मिल सकती है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वीडियो एंड तक जरूर देखें। इस वीडियो में आपको सभी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताऊंगा और जो मैं आपको स्पेसिफिकेशन बताऊंगा इसी स्पेसिफिकेशन के साथ ये स्मार्टफोन आपको देखने के लिए मिलेगा इंडिया में। और इस स्मार्टफोन की जो लॉन्च डेट है वो आपको टेंथ ऑफ जुलाई को देखने के लिए मिलेगी और इंडिया में आपको ये स्मार्टफोन अमेजोन एक्सक्लूसिव देखने के लिए मिलेगा। तो अब हम बात कर ले इसके डिज़ाइन की, तो आपको जो डिज़ाइन मिलेगा वो पूरा का पूरा ओप्पो रेनो 4 सीरीज जैसा देखने के लिए मिलेगा। तो जो ओप्पो के रेनो 4 सीरीज का आपको डिज़ाइन मिला था सेम आपको OnePlus के नोट का डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगा। तो जैसा कि आप इस इमेजेस में देख सकते हो ये ओप्पो के रेनो 4 का डिज़ाइन है, तो आपको सेम इस तरह का डिज़ाइन मिलेगा। बट जो कैमरास की पोजीशन होगी वो आपको थोड़ी सी चेंज होकर देखने के लिए मिल सकती है OnePlus के नोट में। तो वैसे रही बात इसके डिस्प्ले की, इसमें आपको 6.55 इंचेस की एक फुल एच डी प्लस वाली डिस्प्ले मिलेगी, जहां पर आपको एमोलेड पैनल देखने के लिए मिलेगा। और उसके साथ ही इसकी जो डिस्प्ले होगी वो डुअल पंच होल कटआउट के साथ आएगी। तो आपको दो कैमरास मिलेंगे सामने वाली साइड। तो बस पहले लीक्स बहुत सारे आ रहे थे कि इसमें आपको एक सिंगल पंच होल वाली डिस्प्ले मिलेगी, बट एंड्रॉइड सेंट्रल नाम की एक वेबसाइट है, उन्होंने एक आर्टिकल पब्लिश किया जिसमें उन्होंने कहा है कि जो OnePlus का अपकमिंग स्मार्टफोन होगा उसमें आपको डुअल पंच होल वाली डिस्प्ले मिलेगी, यानी कि OnePlus के नोट में आपको डुअल पंच होल वाली डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी। तो आपको फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन मिलेगा और उसके साथ ही इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलेगा। और रही बात इसके प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर आपको Qualcomm Snapdragon 765G वाला प्रोसेसर ही मिलेगा। तो आपको परफॉर्मेंस सेम ही देखने के लिए मिलेगी जैसी परफॉर्मेंस आपको ओप्पो के रेनो 4 में देखने के लिए मिली थी, तो आपको जो प्रोसेसर होगा वो सेम ही देखने के लिए मिलेगा। और इसमें आपको 5G का इनबिल्ट सपोर्ट भी दिया जाएगा। उसके बाद हम बात करें इसके कैमरास की, तो पीछे वाली साइड आपको तीन कैमरास मिलेंगे, जिनमें जो मेन कैमरा सेंसर होगा वो 48 मेगापिक्सल का होगा, जहां पर आपको सैमसंग या सोनी का सेंसर मिल सकता है। 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलेगा और जो थर्ड कैमरा है वो भी कंफर्म नहीं है कि आपको थर्ड कैमरा कौन सा मिलेगा। तो गाइस ऐसा भी हो सकता है कि आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाए, बट मुझे लगता है यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जो आपको डिजाइन मिलेगा वो थोड़ा सा ओप्पो रेनो 4 से इंस्पायर होगा। तो मेरे ख्याल से आपको तीन कैमरास देखने के लिए मिल सकते हैं। रही बात इसके फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट वाली साइड आपको दो कैमरास मिलेंगे, जिनमें जो मेन कैमरा सेंसर होगा वो 32 मेगापिक्सल का होगा, जहां पर आपको सोनी का सेंसर मिल सकता है। और उसके साथ ही 8 मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलेगा। तो आपको कुल मिलाकर दो कैमरास मिलेंगे सामने वाली साइड। उसके बाद हम बात करें इसके रैम एंड स्टोरेज वेरिएंट की, तो ये जो स्मार्टफोन है वो दो वेरिएंट के साथ लॉन्च हो सकता है इंडिया में। एक सिक्स जीबी की रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज, एट जीबी की रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज। और इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस होगी वो आपको ट्वेंटी फोर से स्टार्ट हो सकती है और जो हायर वेरिएंट की प्राइस होगी वो आपको 27 के आसपास देखने के लिए मिल सकती है। तो देखते हैं कि किस प्राइस के साथ ये स्मार्टफोन लॉन्च होता है। और रही बात इसके एंड्रॉइड वर्जन की, तो इसमें आपको एंड्रॉइड टेन का सपोर्ट मिलेगा जो बेस्ड होगा ऑक्सीजन ओएस पर। तो आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन के साथ ये स्मार्टफोन देखने के लिए मिलता है। रही बात इसकी बैटरी की, तो बैटरी आपको चार हज़ार एम एच तक की देखने के लिए मिलेगी, जिसमें आपको थर्टी वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया जाएगा। तो गाइस आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ ही बेल को दबा दीजिए ताकि आप आने वाले अपडेट्स को मिस ना करें। Thank you.